तो उसमें आके फिर इंडिया की जो रेलिवेंस ग्लोबली बढ़ रही है, तो इंडिया क्यों करके जो anti west blocks like SCO है और ब्रिक्स है उसमें रहेगा?
मोदी जी हैं वो रशिया जा रहे हैं, नई गवर्नमेंट जब से बनी है उसके बाद, तो इस विजिट को आप कितना इम्पोर्टेंट समझते हैं?
लेकिन हाँ, अंदर खाते आप भी ये मानते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट या Indian political parties Indian interest को ध्यान में रखते हुए अपना काम करती हैं।
भारत के लिए बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं यार कि मजा आ गया और ये होती है डेमोक्रेसी।
कि क्या भारत जो है वो चाइनीज लेड <clears throat> या जहां पे चाइनीज इन्वॉल्वमेंट हो ऐसे मल्टीलैटरल फोरम्स को छोड़ रहा है?
पाकिस्तान को टाइट कर दिया अमेरिका ने और एक बाईपार्टिजन रेजोल्यूशन पास करा है जिसका नाम है ऑब्वियसली एच आर 901। उसमें ओवरवेलमिंग सपोर्ट दिया है पाकिस्तान को डॉक्स में डालने का, to put Pakistan in the docks.
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि पाकिस्तान की मीडिया में ना भारत को लेकर चर्चा हो रही है और यहाँ पर बातचीत की जा रही है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के रशिया दौरे को लेकर। इसके अलावा भारत जिस प्रकार, अ, एससीओ समिट से दूरी बना रहा है या यूं कहें कि उसको महत्व नहीं दे रहा है, उसको लेकर पाकिस्तान का मीडिया काफ़ी ज़्यादा चर्चा कर रहा है। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगी। आप सभी से निवेदन करूंगा कि वीडियो को पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, इस वक्त, अ, जो स्ट्रेटेजिक लेवल पे ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स पे जो बात हो रही है वो ये है कि क्या भारत जो है वो चाइनीज लेड <clears throat> या जहां पे चाइनीज इन्वॉल्वमेंट हो ऐसे मल्टीलैटरल फोरम्स को छोड़ रहा है, because the way Americans are approaching, uh, India और जिस अंदाज से अमेरिकन्स इंडिया को इंगेज करना चाहते हैं, when America says we have a comprehensive global strategic partnership, तो उसमें आके फिर इंडिया की जो रेलिवेंस ग्लोबली बढ़ रही है, तो इंडिया क्यों करके जो anti west blocks like SCO है और ब्रिक्स है उसमें रहेगा। अब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको मुझे ऐसे लग रहा है कि भारत छोड़ने की कोशिश कर रहा है, डॉर्मेंट करने की कोशिश कर रहा है, इग्नोर करने की कोशिश कर रहा है। उसकी मैं आपको मिसालें देता हूं and then I tell you कि हो क्या रहा है। अब हुआ ये कि अगर आपको याद हो लास्ट टाइम भारत के पास एससीओ की लीडरशिप थी, तो जब हेड ऑफ स्टेट्स या हेड ऑफ गवर्नमेंट्स का जब टाइम आया, उनकी एनुअल मीटिंग का वक्त आया, तो इंडिया ने क्या किया कि इंडिया ने ऑनलाइन मीटिंग करा दी।
उससे थोड़ा पहले आई थिंक जी ट्वेंटी की थी, उन्होंने कहा जी हम शायद इस हम हमारी ये कैपेसिटी नहीं है कि इतने बड़े पैमाने पे चीज़ों को कर सके, या आई थिंक इंडियन गवर्नमेंट ने कोई और इसके ऊपर एक जो है वो इशू उठाया। अब सुनने में आ रहा है कि अगेन जो इंडिया है वो नहीं जा रहा एससीओ की जो जो जिसे वो कहते हैं ना दोबारा मीटिंग हो रही है सेंट्रल एशिया के अंदर, लेकिन नहीं जा रहा। अब आपको पता ही है जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, अगर मैं सिर्फ इसका आपको बताता चलूं, ये 2001 में बनी थी। उस वक्त China, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan जो थे इसके लीडर्स मौजूद थे और चाइना इसको बहुत तेज़ी से इसको लीड कर रहा था और इसमें बहुत सारे ममालिक जो हैं वो इंक्लूड भी किए गए according to the Shanghai spirit. अब ज़ाहिर बात है कि जिसे वो कहते हैं ना, अब आपको पता है कि चाइना जो है उसने इंडिया को ब्लॉक किया हुआ है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में, ठीक है जी। अ, अब क्वेश्चन ये है कि चाइना ये कहता है कि पाकिस्तान को भी न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का हिस्सा बनाया जाए तो तब हम इंडिया को इन्वॉल्व करेंगे, ठीक है जी। अब हुआ क्या कि चाइना ने ये भी कहा कि आप पाकिस्तान को एससीओ को मेंबर बनाएं इंडिया के साथ, तो तो ये भी हुआ, ठीक है। सो इंडियन समझ रहे हैं कि चाइना हमें हर जगह ब्लॉक कर रहा है।
जब डॉक्टर एस जयशंकर से पूछा गया कि आप किस साइड हैं, तो डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा मैं, मैं हम इंडिया के इंटरेस्ट की तरफ हैं, जहां वो फुलफिल होंगे हम वहीं खड़े हुए हैं। तो इस चीज की तारीफ आपके prime minister, ex prime minister Imran Khan ने भी कर दी कई बार। इस चीज की तारीफ आजकल आपके पार्लियामेंट में भी हो रही है। इस चीज की तारीफ नवाज शरीफ जी भी कर चुके हैं। पॉसिबली शहबाज शरीफ से मैंने ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं सुना, लेकिन हाँ अंदर खाते आप भी ये मानते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट या Indian political parties Indian interest को ध्यान में रखते हुए अपना काम करती हैं। यही रीजन है पिछले साल मोदी जी जो हैं, पिछले साल तो सितंबर में जो प्रेसिडेंट बाइडन है वो इंडिया आए हुए थे जी ट्वेंटी की मीटिंग में, फिर मोदी जी भी अमेरिका गए। इस साल अभी जी सेवन में होकर, जी सेवन मीटिंग में इटली होकर आए। उसके बाद पुतिन से मिलने के लिए चार साल बाद, भले ही चार साल बाद, लेकिन चार साल बाद पुतिन से मिलने के लिए रशिया जा रहे हैं। इसके दो एंगल समझिए। पहला, जी सेवन मीटिंग के बाद स्विट्जरलैंड में जो मीटिंग हुई थी वो फेल हो गई है। एक डायलॉग हुआ था स्विट्जरलैंड में कि यूक्रेन वॉर को किसी तरीके से शांति की तरफ बढ़ाया जाए, वो फेल हो गया, उसका कोई रिजल्ट नहीं आया। वो जेलेंस्की की बेवकूफी है, पता नहीं क्यों वो ये एक चीज कह रहा है कि मैं पुतिन को, जिस मीटिंग में पुतिन आएगा उस मीटिंग में मैं नहीं आऊंगा, लेकिन मुझे पीस टॉक्स करनी है। आज तक मुझे समझ में नहीं आया, जिन लो, दो लोगों के बीच में लड़ाई है, पीस टॉक्स भी तो उन्हीं लोगों के साथ होगी।
मेन बात तो यही है। अब प्रॉब्लम यह है, आप पुतिन को बुला ही नहीं रहे, आप रशिया को वहां पर पार्टी नहीं बना रहे, तो पीस टॉक्स कैसी? खैर, मुझे पूरा विश्वास है जी सेवन मीटिंग में मोदी जी से डिस्कशन किया गया है और मोदी जी को कहा गया है कि आप ही आखिरी वो न्यूट्रल पर्सनैलिटी बचे हुए हैं जो अमेरिका और रशिया से बराबर के रिलेशंस रखते हैं, या यूं कहें अमेरिका से फिर भी तू-तू मैं-मैं हो जाती है। पुतिन तो आपका पक्के वाला यारी है, प्लीज पुतिन को समझाइए इस वॉर को आगे ना बढ़ाए, क्योंकि मानिए ये जो यूक्रेन, यूक्रेन रशिया वॉर है एक बहुत तरीके से सही, बिल्कुल लो इंक्लिनेशन पर सही, लेकिन बढ़ा रहे हैं। एक जो ग्राफ है वो धीरे धीरे सही लेकिन बढ़ रहा है, क्योंकि फ्रांस, जर्मनी ये दोनों भी वॉर की धमकी दे चुके हैं और पुतिन साहब तो अपनी न्यूक्लियर सबमरीन जाके क्यूबा में ले जाके खड़ी कर चुके हैं। और तीसरी बात, उन्होंने न्यूक्लियर ड्रिल शुरू कर दी और यहां साफ तौर पर दिखा दिया कि अगर मेरे घर के अंदर हमला होता है तो अगला निशाना न्यूक्लियर वॉर होगा और तुम्हारे घर के अंदर होगा। इतना तो ठीक है, लेकिन आप इस चीज से अंदाजा लगाइए, जब जब इजराइल हमास वॉर पीस की तरफ बढ़ रहा होता है उसी टाइम हमास की तरफ से कोई हमला हो जाता है। दूसरा, पुतिन को, पुतिन का ही ये इंपैक्ट है कि पूरी इस लड़ाई में सोचकर देखिए, अक्टूबर 7 से लेकर और आज जो 23 से लेकर जो जून 24 हो चुका है, जून का महीना खत्म होने जा रहा है, 7-8 महीने लड़ाई को हो चुके हैं। सऊदी अरेबिया से लेकर अरब कंट्रीज में से एक भी नहीं बोला है। और उससे ज्यादा मजे की बात, ईरान और सऊदी अरेबिया की जरा सी खटपट की भी आवाज नहीं आई है। यानी यहां जो ग्रैंड मास्टर ऑफ जियोपॉलिटिक्स है पुतिन, वो खेल रहा है। वो सऊदी अरेबिया को भी एक साथ अपने, अपने साइड में ले जाके खड़ा कर चुका है कि देखो नहीं बोलना, तुम चुप रहो, तुम्हारे अगेंस्ट लड़ाई नहीं होगी। और ईरान पूरी ताकत के साथ लड़ रहा है और इजराइल और हिजबुल्लाह की लड़ाई अब शुरू होने के चांसेस पूरे पूरे बढ़ चुके हैं।
आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने Pakistani media के अंदर जो चर्चा हो रही है उसको आपने देखा है। जी सेवन समिट के अंदर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी इटली गए, उसको लेकर बातचीत की जा रही है। इसके अलावा रूस और यूक्रेन वार जो काफ़ी लंबे समय से चल रही है उसको लेकर बातचीत की जा रही है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जो कि रशिया विजिट पर जा रहे हैं तो वहाँ पर क्या इसको लेकर कुछ बातचीत होगी या इसको लेकर, और एससीओ को लेकर भी यहाँ पर संग, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मीटिंग होती है हर साल, पिछले साल जब भारत में हुई थी तो भारत ने इसको ऑनलाइन कर दिया था, तो ये भी बातचीत की जा रही है कि भारत जो है ना एससीओ को ज़्यादा महत्व नहीं दे रहा है। तो ये पूरी चर्चा आपने इस वीडियो के अंदर सुनी है। आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।